मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताके आपको लेटेस्ट वीडियो रिसीव हो जाएं असलालेकुम जी आज बना रहे है आप लों के लिए एक बहुत ही मज़दार स्नाक जो के बच्छों को बहुत पसाद आएगा इसका नाम है चिकन स्टॉगनॉफ विद गालिक नूडल्स देखें आजकल विंटल्स है ओविसली आपका दिल चाता है कि थोड़ी कोई क्रीमी ज बचादी है कि इसी किसे आपने इसकी स्ट्रिप्स बना ले नहीं है विश में जो सबजी में डाल रही है वो है मुष्रूम्स कैन्ड इस्तमाल कर लें फ्रेश तैट या चॉइस उसके बाद कुछे है यह बहुत फाइनली आपने इनको चॉप कर लें इस आपको ओमलेट के हुआ है यह वो हो गया बिश में क्रीम जाएगी डबल ले लें विपिंग जो आपको सानी से मिल जाती तो वो क्रीम हो गई अगर आप हेल्फ कॉंशिस हैं किसी डाइट पर है तो आप क्रीम की जगा जो है दूद भी इस्तमाल कर सकतें तास मिल्क लेकिन जो यह इसकी ट्र जाली मिर्चे, that's black pepper powder, thyme जो होता है इसे का जाता है जंगली पुदीना यह ड्राइट अपको डबो में मिल जाता है तो यह वो हो गया जोपनेस की नूडल बनाने उसके लिए कोई भी नूडल अपनी पसंद के इस्तमाल कर सकते हैं चाहे वो एग नूडल हो जाएं राइस connect six, sticks हो जाएं तो that's your choice यहा भी मैं newdles boil जाएं जिसरा के packet के फ़िचे का instructions होती है मक्षन जाएगा बीच में, that's butter, unsalted है, salted इस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन भी जादा नमक न हो जाएगा, that's your choice, fresh smell lesson का इस्तमाल है, निके गालिक हो गया, इसे crush का लीजेगा, कुटी भी काली मिचेद है, that's crushed black pepper, dark soya sauce आपको चाहिए, नमक या निके salt, तो यी चीज़े होगी, आपको दिखाते हैं, इसको बिनाना किस तरह है, तो यह देख लें, सबसे पहले जो है, हम इसके न्यूर्ल गालिक वले त्यार कर लेते, तो बटर हो चुका यहाँ पैच्छे से गरम और मिल्ट, इसमें आप डालेंगे फ्रेश जो गालिक है, flame high पर रखिएगा और आपने इसको अच्छा सा जो है, सुनेरा रंग देना है, वनना फिर आपकी मूव में जाइका कच्छे पन का आएगा, तो यह देखने, इसलिके से आपने इसको सुनेरा रंग देना है, तक इसका कच्छा पन खतम हो जाता है, और यहाँ पिलागर कर कि आपकी आपकी boiled noodles है, spaghetti, जो आप इस्तमाल कर रहे हो बिश में डालने, डालेने के बाद अच्छी तरह आप इसमें जो है, इनको मिक्स करेंगे ताकि बटर और गार्लिक का जाइका अच्छे से बीच में आजए क्योंकि जब आप इसको सर्फ करेंगे तो noodles bland का जाइका अच्छा नहीं होगा, तो यह च अच्छी तरह इसको यहां पर टॉस कर ले और यह हमारा जो है यहां पर गालिक नूडल्स त्यार हो गए और उसे मैंने बिल्कुल लो फ्लेम पर दंपर रखा हुगा ताकि जो है, अब वो जो है स्टीम एच्छे से वाम हो जाएंगे, बटर आपने यहां पर अच्छे से करना यानि कि Tú Transparent हो जाएं तो यह देखने जैसे ही आप देखेंगे प्यास जो फ्लाइन हो गया। transparent से वीश में आपो आट करेंगी Joki चिकिन के पीसिस आपको दिखा करें गो और इसमें आप इसको पहले थोड़ा सा misक कर लें यही पर मैट करने लगें नमक पिसी भी काली मिर्चे थाइन जो है थोड़ा सा रश्टर के डालने फ्लेम को हाई पर रखें और इतना कर लेंगे जो चिकन का कलर है वाइट स्वारी पिंक से वाइट की तरफ आज़ें जैसे ही चिकन का कलर देखेंगे चेंज हो गया है इसमें आप आट करेंगे जो के मश्रूम हैं फ्रेश इस्तमाल कर लें कैन वह भी फिर आपकी मर्जी पर है या और किसी के साथ कुछ जीज मिलती है इसको चिसे मिक्स कर लें फ्लेम हाई पर रखें और इतना को करें कि जो चिकन पानी छोड़ रहा है और जो मश्रूम छोड़ेगा वो तमाम ड्राय हो जाए तो यह देखने है आपके चिकन कंप्लीटली हो चुका हुआ है अब यहाँ बला करके आपने जो है आपको मैदा दिखाया था को इसमें डालें चम्चा हिलाते रहे और कम सकम एक से डेर मिनिट के लिए इसको मैदे को ने एपके चिकन के साथ मेदे को कर लिए अच्छी तरह मैदे के साथ मिक्स कर ली अच्छी से कोख हो गया बीश में डालेंगे जो का आपको स्टॉक बताया था जो क्यूब के साथ बनता है या फिर पानी आप डाल सकते हैं चमचा इसमें हिलाईएगा और अच्छी तरह जो इसको मिक्स अब कर लें स्टॉक डालेने के बाद आप देखेंगे कि एक दम से ही गाड़ा हो जाएगा उसकी वज़े ये क्योंकि हमने बीच में प्लेएग यानिके मैधा डारा हुआए तो ये होता बडा सॉसी सा बनता है गाड़ा साँ ये चला गया जबीच में उसके बाद आप लें क्रीम और क्रीम को भी बीच में अच्छे से पहले मिंख कर लिए उसके बाद यहीं पर अपा आड कर लेंगे जो के sweet chili sauce आप से कही है इसे अच्छी तरह मिक्स कर लें, चूला बंद कर दें और जो है इसे dish out कर लें इसलिए आप इसको बनाते हैं, गर्मा गर्म आप इसको सर्फ करते हैं बच्छे जूर इंशालला एंच्छी करेंगे, तो आप सांथी ड्रिक्स किसा सर्फ कीजेगा जो भी रस्पी आपको पसांद आती हुसे लाइक और शेयर करना प्लीज मत भूलिए एक प्लीट रिटन रस्पी के लिए आप जाएंगे मेरी वेबसाइप पर जूरूर बनाएए ताब को कैसा लगा दौा में याद रखें और थांक याद रखें और थांक याद रखें प्लीज मत रखें रखें